हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे टीच कोडर्स चैनल पर यह हमारा जावास्क्रिप्ट का एक तलिस्मा वीडियो है इसमें हम स्लाइस मैठेड सिखेंगे तो स्लाइस मैठेड को कि यूज हम कहा करते हैं इसे समझते हैं किसी एरे के सेलेक्टेड एलिमेंट को रिटर्न करा करके उससे एक नया एरे क्रिएट कराने के लिए हम स्लाइस मैठेड का यूज करते हैं तो एक जांपल के रूप में माली जीए कि कोई एक एरे है उसमें मल्टिपल भैलू है और उ उसके कुछ बहलू को यूज करके हम एक नया array बनाना चाहते हैं तो उसके लिए हम क्या करेंगे slice method का यूज करेंगे तो चलिए इसके syntax को देखते हैं इसका syntax कुछ इस step से है array name.slice keyboard उसके बाद round braces का यूज करेंगे और उस round braces के अंदर हमारा दो element होगा एक start element और end element तो चलिए देखते हैं start element में क्या होता है start element में मतलब की जहां से आप array को select करना शुरूआत करेंगे और दुसरा होता end element मतलब की जहां तक की element को select करेंगे मतलब की यह हमारा last element होगा बतलो कि यह stop element इसको कर सकते हैं यह start element यह stop element तो इसमें एक note करने वली बात होगी end element में क्या होगा end value include नहीं होगा तो end element की value अगर हम चाहेंगे include करना तो क्या करेंगे उसमें end value की element में होगा है तो उसमें एक element बढ़ करके देना परेगा end element में मतलब कि अगर end element 2 तक यूज करना था तो हम जा करके end element का अब 3 तक का यूज करेंगे तो इसको समझने के लिए हमें एक छोटा से example कि में चलते हैं यहां देखिए हम ए नाम करके एक array लिया है उसमें 1, 5, 4, 9 की value को assign किया है तो अब हम इसके indexing को समझते हैं 1 की indexing 0 है 5 की indexing 1 है और 4 की indexing 2 है 9 की indexing 3 है अब हम चाहते हैं क्या 1 और 5 की value को use करके हम एक नया array बनाएं तो हमें क्या करना परेगा इसका indexing 0 है तो हम यहां पर start element में क्या रहा है डालेंगे? 0 डालेंगे और int element int element हमारा क्या हो गया? हम यहां तक की select कर रहे हैं? तो 1 तो इसको 1 डालेंगे? नहीं यही चीज़ हम यहां पर बता रहे थे कि int value इसमें included नहीं है तो इसमें addressing 1 बढ़़ करके use करना परेगा तब हम यहां तक करेंगे तो 0 यहां पर रखेते और यहां पर क्या डालेंगे? 2 डालेंगे 1 नहीं डालेंगे 2 डालेंगे मतलब एक बढ़़ करके डालेंगे अगर यही हमें 4 तक ही!! 어떻게 use करना होता? तो हम क्या करते, start में 0 डालते और यह 4 को यूज करने के लिए हम एक element आगे बढ़ जाते तो 4 के indexing क्या है, 2 है तो हम यहाँ पर एक आगे बढ़ जाएंगे तो यह 3 हो जाएगा तो यहाँ पर 0 और 3 हो जाएगा 0 और 3 का यूज करेंगे लेकिन इसमें हम अभी क्या चाह रहे है 1 और 5 को लेना तो 0 को यूज करेंगे और 2 को यूज करेंगे तो यहाँ पर देखिए इसका आएरे का नाम क्या था तो यह रखें, उसके बढ़ डाउट सलाइस की वर्ड का यूज किया उसके अधर राउंड प्रैस के अंदर 0 यह 0, 1 का इंडेक्सिंग 0 था तो 0 और 5 का इंडेक्सिंग 1 था लेकिन हमको एक बढ़ करके लेना है तो इसमें जाकर के 2 रख दिये तो चलिए अब इसका प्रैक्टिकल करके देखते हैं तो यहाँ पर हमने html document के अंदर a script type का यूज़की है इसी a script type के अंदर हम slice method का practice करेंगे slice method को practice करने के लिए हमें एक array की ज़रत होती है तो चलिए सबसे पहले हम ए नाम करके एक array बनाते हैं जिसमें हम कुछ value को assign करेंगे तो apple apple mango banana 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 cat dog egg तो यहाँ पर देखिए हम ए नाम करके एक array बना लिया है जिसमें apple, mango, banana, cat, dog egg रख लिया है एक को नहीं यहाँ पर elephant कर दते हैं ऐसे आप रख भी सकते हैं लेकिन हम elephant कर रहे हैं इसलिए क्योंकि यह 3 हमारा fruit होगा 3 हमारा animals का नाम है इसलिए हम रखे हैं अब हम क्या करेंगे हम apple, mango बनाना की hyaloo को यूज करके एक नया array create करेंगे तो चलिए क्योंकि हम जानते हैं कि apple, mango बनाना fruit है इसलिए हम fruit cake बहरेवल लेंगे आप यह कुछ भी रख सकते हैं ऐसा नहीं कि आप fruit ही रखेंगे लेकिन हम इसमें fruit रखेंगे bear bear fruit is equal to हम क्या करेंगे हमारा array का नाम क्या है तो ए रखेंगे उसके बाद dot slice इसमें हमारा कितनी element होगा दो element होगा तो एक पहला क्या होता है जहां से हम सुरुवात करते हैं तो शुरुवात कहां से कर रहे हैं तो apple से apple का indexing क्या होगा तो 0 apple का indexing 0 के है तो 0 डाल दिये उसके बाद हम banana तक use करना चाहा रहे है 0 1 2 तो यहां पर हम 2 डालेंगे तो डाल देंगे तो हमें क्या print होगा apple, mango, banana banana print नहीं होगा क्योंकि जहां पर भी लास्ट element डालेंगे तो लास्ट element की भाहलू include इसमें नहीं होता है तो इसको use करने के लिए हमें एक indexing आगे की और चलना परेगा तो यहां तक चलते तो हमें बनाना प्रिंट भी करके देता तो अभी हम फिलहाल इसी को रखने देते हैं उसके बाद देखाते हैं आपको कि क्या प्रिंट करेगा document.write अब अभी क्या प्रिंट होगा दखिए यह पल और mango प्रिंट होगा देख लीजिए apple और mango प्रिंट होगा हमें चाहिए बनाना तक की भैलो एक बढ़ करके तो यहां से देखिए 0 1 2 3 हाँ indexing इसका क्या हो जागा 3 हो जागा तो हमें बनाना प्रिंट करके देगा देखिए बनाना प्रिंट करके देगा इसकी भी भैलो चाहिए तो हमें क्या करना परेगा 0 1 2 3 और इसको 4 काइट तक की भैलो चाहिए तो हमें 4 करना परेगा 4 करना परेगा अब हम देखिए अब हम चाहते है कि कैट और डॉग की भैलो हमें मील जाए तो हमें क्या करना परेगा तब फिर से काउंटिंग करते है 0 1 2 3 काइट की इंडेक्सिंग क्या है 3 है तो यहां पर हम क्या डाल देगे 3 डाल देगे और यह डॉग की इंडेक्सिंग तो फिर से एक वार कर लीजिए 0 1 2 3 4 यह 4 हो जाएगा अब देखिए तो इसमें काइट और डॉग नहीं प्रिंट करेगा सिर्फ काइट प्रिंट करेगा यह देख लीजिए देखिए जो कि हम पहले बता चुके है यहां पर हमें क्या करना परेगा 4 नहीं करके 5 करना परेगा यहां पर देखिए यहां पर डॉग भी अप्रिंट हो गया अगर हम चाहते हैं कि काइट के बाद से हमें elephant तक प्रिंट हो तो हम क्या करेंगे अब इसके आगे तो को हमारा कोई element ही नहीं तो आगे बढ़ करके कैसी यूज करेंगे अब तो सवाल यहां पर यह उठता है तो simply क्या है जहां स्टार्टिंग देंगे उसके आगे के सारे भैलू आपको चाहिए तो यह हटा देजिए अब के सारे भैलू मिल जाएगा देखिए cat dog elephant जिसे मान लिए कि मैंगो साबको सारा भैलू चाहिए था तो 0,1 यहां पर हम 1 रग देखिए मैंगो से लेकर के सारे भैलू प्रिंट हो जाएगा देखिए मैंगो, बनाना, cat, dog, elephant सारे प्रिंट हो गया मैंगो, बनाना, cat, dog, elephant ओके अगर topic से related कोई question हो तो comment box में अपना comment डालेगा मुझे उमीद है कि या video आपको अच्छा लगा होगा अगर अच्छा लगा video तो like किजेगा, share किजेगा मिलते हैं next video में अब तक के लिए धन्यवाद अब तक के अड़ा